हेलो फ्रेंच मैं अनामी का मेरी किचिन में आप से भी का श्वागत है फ्रेंच हमें हेल्ली रहना बहुत ही ज़रूरी है तो हेल्थ के लिए हम घड में चाहते हैं तड़ो तादा चीज बनाएं तो आज हम मौस्टमी का जूस लेकर आएं हैं ये फ्रेंच मौस्टमी जूस हम आपको घर पे मिक्सर जार में बना के दिखाएंगे वो भी 5 मिनट में बनकर तयार होने वाला जूस है तो फ्रेंच इस वीडियो को आप लाज तक देखिए अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर चरूर कीजिए तो चलिए हम पड़ाफट इसे बनाना शुरू करते हैं मौस्टमी का जूस बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक किलो मौस्टमी लिया है मौस्टमी ताजी होनी चाहिए, पेर पे तयार होनी चाहिए तो उससे अच्छा रश निकलता है हम आपको काटने का तरीका बता रहे हैं तो सबसे पहले हम उपर के पॉइंट्स को काट देंगे और नीचे के यानि कि यहाँ पे उसका जो जड़ होता है लगा होता है जहां से हम तोड़ते हैं वो होता है और यह नीचे वाला हिस्सा बीच में हम इसे पांच से साथ कट ऐसे डाल देंगे बड़ा मौचमी होतो ज़्यादा डालिए छोटा होतो कम डालिए अब हम छोड़ी के मदद से ही इसका एसकी निकालेंगे तो ऐसे हम पकटते हुए आप देख सकते हैं आचानी से इसकी एसकी निकल जाती है तो यह रहा अपना छिलका हटाने का तरीका हमने सभी मौचमी के शिलकी हटा लिये हैं आप देख सकते हैं इतना शिलका हटाने में हमें दो मिनट लगा है तो यहाँ पे हमने मिक्सर का जूसर जाड लिया है जूसर जाड में यह धकन होता है जिससे प्रेस करते हैं और यह जाली होता है तो सबसे पहले हम इसमें जाली को फीट कर देंगे हमने इसमें इसकी जाली फीट कर दी है अब हम इसमें मौसमी को ऐसे दो टुकड़ा करके डालेंगे इससे क्या होता है? जूस असानी से निकल जाता है अगर आपके पास ऐसा जूसर जार नहीं है तो मौशमी का बीज निकाल दीजिए फिर आप उसमें डालिए तो हमें एक बार में जितना आएगा उतना हम मौशमी काट काट के डाल देंगे अब चलिए हम मिक्सर के तरफ चलते हैं मिक्सर के हम अपना जार सेट कर देंगे अच्छे से लॉप कर देंगे इसको और उपर से ये जो धकन है जिससे हम ये प्रेस करते हैं वो डालके फिर हम धकन लगा देंगे तो आप देख सकते हैं अपना मिक्सर जार रेड़ी है अब हम मिक्सर आप देख लीजिए यहां पे अपना फ्रेस जूस तयार है उपर का धकन खोड़के मैं आपको दिखाती हूं यहां पे इसके जो अंदर वाले रेसे बचते हैं वो बचे हैं तो चलिए हम इसको सर्व करके ग्लास में दिखाते हैं तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं एक किलो मौशनमी से हमने शाड़े 700 ग्राम जूस तयार किया है यह अपना एकता फ्रेस जूस तयार है चलिए हम इसे सर्व करके आपको दिखाते हैं यहां पर हमने काज की ग्लास ले रखा है और इस टेनर में हम इसे शांती हुए सर्व करेंगे तो फ्रेंट्स आपने देख लिया मिक्सर जार में मौशनमी यूस बनाना कितना आशान है यह बिल्कुल फ्रेस जूस तयार हुआ है कोई भी आईस का मिलावट नहीं है न शक्कर मिलाया गया है चाहे आप बच्चों को दीजिए या बीमार को दीजिए रुडे को दीजिए कोई नुक्षान नहीं करेगा हाँ अपने मन पसंद ठंडा पीना चाहते हैं तो आईस क्यूब डालिए काला नमक डालिए शक्कर डालिए टेश्टी बनाना आपके हाथ में है पर हमने यहां पर फ्रेश जूस तयार करके आपको दिखाया है फ्रेश अगर आज की मेरी ये जूस की रेश्टी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए कमिल करना मत भूलिए धन्यवाद